हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आप सबके साथ टू cake शेयर करूँगी। तो पहले जो cake बना रही हूँ ये square शेप में मैं बना रही हूँ और ये 1.5 केजी का चॉकलेट फ्लेवर में cake है। इसके लिए जो मैंने स्पॉन्ज बेकिंग की है वो मैंने 8 इंच cake मोल्ड में की है और रेसिपी के अकॉर्डिंग मैंने 900 ग्राम बैटर का यूज़ किया है ये cake स्पॉन्ज बनाने के लिए। उसके बाद मैंने स्पॉन्ज बना लिया था। उसके बाद ठंडा हो जाने के बाद थ्री लेयर्स में डिवाइड किया है। जब भी आप लोग square cake की लेयर्स डिवाइड करो तो एक साइड से नाइफ इंसर्ट करके उसे चारों तरफ अच्छे से एक बार घुमा लो और उसके बाद उसे मिडिल से कट करो तो बहुत अच्छे से आपकी लेयर्स कट होंगी, जैसा कि आप देख सकते हो। तो इसका जो फ्लेवर था सिंपल चॉकलेट cake था विद वनीला क्रीम, तो साथ में मैंने क्रंच के लिए थोड़े से चोको चिप्स भी इसमें ऐड कर दिए थे। तो 1.5 केजी के cake का ऑर्डर था, बट इसमें कोई कस्टमाइजेशन नहीं था। उस दिन मेरे पास ये सिंगल cake का ऑर्डर था। इससे पहले, इस cake को आने से पहले मेरे पास कोई ऑर्डर नहीं था इस डे पर। तो मैंने सोचा ठीक है आ, कोई और ऑर्डर नहीं है, इजीली मैं square cake बना देती हूँ। जनरली जब बहुत सारे ऑर्डर्स होते हैं तो सिंपल केक्स में मैं कभी भी square केक्स बनाना पसंद नहीं करती हूँ, क्योंकि square cake को बनाने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है फिनिशिंग में, और ऑलरेडी बहुत सारे ऑर्डर्स होते हैं। तो सिंपल cake को मैं कभी भी टफ नहीं करती हूँ कि उसे मैं बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग करूँ। बट इस डे पर कोई ऑर्डर नहीं था तो मैंने सोचा आज square cake बनाऊँगी, जिससे आप लोगों के साथ एक square cake का प्यारा सा डिज़ाइन मैं शेयर कर पाऊँ। बट ये मैंने square शेप का स्पॉन्ज बना लिया था। इसके बाद दो ऑर्डर्स और आ गए थे, पर ठीक है अब स्पॉन्ज बन चुका था तो मुझे ये भी बनाना था। बट हाँ, इस cake को बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा। शार्प पीसेस करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। square cake की जो फाइनलाइजिंग होती है वो राउंड cake की अकॉर्डिंग ना थोड़ा सा टफ होती है, थोड़ा सा टाइम टेकिंग होती है। तो आप लोग भी कमेंट कर करके बत, बताइएगा मुझे कि कौन कौन square cake बनाता है और बहुत अच्छे से शार्प पीसेस के साथ आइसिंग कर पाता है। और आप लोगों को भी square cake बनाने में राउंड cake की अपेक्षा थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है क्या? तो जब भी आप लोग square cake बनाओ तो इस तरीके से आप लोगों को पहले कॉर्नर्स पर क्रीम लगा लेनी है, जिससे कि कॉर्नर्स एकदम साफ बनेंगे। और उसके बाद जिस तरीके से मैंने वीडियो में आप लोगों को दिखाया है और उस तरीके से क्रीम आप लोगों को लगानी है। square cake जब भी बनाओ पाइपिंग बैग से क्रीम लगानी है, जिससे कि जो आपका शेप है वो अच्छे से होल्ड कर पाती है क्रीम। और अगर आप इसे पैलेट नाइफ की हेल्प से अप्लाई करोगे तो अच्छे से जो है क्रीम शेप होल्ड नहीं करेगी और square cake एकदम बहुत अच्छा और शार्प पीसेस के साथ नहीं बनेगा। square cake की आइसिंग भी करने में थोड़ा सा टफ होती है। इसकी आइसिंग करते टाइम आपको अपना जो स्क्रैपर है उसे इस तरीके से घुमाते हुए नहीं जाना है, बल्कि एक एक साइड को इस तरीके से क्लीन करना है और अपने एजेस को मेंटेन रखना है।
और अगर आप बहुत टाइम लेते हैं आइसिंग करने में तो square cake आप लोगों को बनाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी क्योंकि square cake जब आप बनाओगे और बहुत बहुत ज़्यादा टाइम ले रहे हो अगर आप इसकी आइसिंग में तो क्रीम सेट होना लग जाएगी और फिर आपके cake में फिनिश अच्छी नहीं आएगी। तो धीरे धीरे बनाना स्टार्ट करिए अगर आप लोग square cake नहीं बनाते हैं और धीरे धीरे आपके cake में भी अच्छा फिनिश आता जाएगा। तो इसकी आइसिंग कर ली थी और टॉप पर मैंने इस तरीके से ये पैटर्न क्रिएट कर दिया था। उसके बाद मैंने इस cake की आइसिंग के लिए डेकोरेशन के लिए दो कलर क्रिएट किए। पहले मैंने ब्लैक ऐड किया और दूसरे बाउल में मैंने ब्लैक और ब्लू दोनों ऐड किया है एक एक ड्रॉप। पहले मैंने ग्रे कलर बनाया है, दूसरा ब्लू का शेड बनाया है। और इस तरीके से मैंने दो नोज़ल लिए हैं। पहले मैंने नोज़ल नंबर एम वन या टू डी आप कुछ भी ले सकते हो, वो लिया है। उसके बाद जो ग्रे वाला रोजेट बनाया है वो मैंने नोज़ल नंबर टू एफ़ से बनाया है और इस तरीके से मैंने ये डिज़ाइन क्रिएट किया है। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन लग रहा था, बहुत सुंदर cake लग रहा था बनने के बाद। ये cake एक बॉय के लिए था तो मैंने ब्लू और ग्रे की शेड में इस डिज़ाइन को बनाया था। तो जब भी मैं सिंपल cake बनाती हूँ और वो मेंशन करने के लिए नाम वगैरह बोलते हैं तो उसके अकॉर्डिंग मैं कलर कॉम्बिनेशन चूज़ कर लेती हूँ और सिंपल cake में मैं क्रीम से ही हमेशा आइसिंग करती हूँ। अगर मेरे पास टाइम बहुत ज़्यादा होता है तो मैं न्यू डिज़ाइन क्रिएट करती हूँ, square cake बनाती हूँ, काफ़ी सारी चीज़ें करती हूँ। और अगर मेरे पास टाइम नहीं होता है तो जो डिज़ाइन मैं बना चुकी होती हूँ उन्हीं में से मैं कोई भी डिज़ाइन क्रिएट कर देती हूँ जल्दी में, अगर मेरे पास टाइम नहीं होता है, और कलर कॉम्बिनेशन को चेंज कर देती हूँ। Cake सुंदर लगना चाहिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कलर कॉम्बिनेशन चेंज करके चेंज करके सेम cake बना रहे हो। डिफरेंट डिफरेंट आप इस तरीके से एक ही डिज़ाइन के डिफरेंट कलर चूज़ करके कई सारे cake बना सकते हो, बट आप उसे अगर अच्छी फिनिश के साथ बनाओगे तो आपके cake हमेशा बहुत सुंदर लगेंगे। तो सेकंड cake मैं जो बना रही थी, ये मैं बना रही थी फिफ्टी के followers यूट्यूब पर पूरे होने के खुशी में। तो ये followers जो थे वो मेरी एक न्यू क्लाइंट है, उनके फिफ्टी के फॉलोअर पूरे हुए थे। उनका कुकिंग का चैनल है यूट्यूब पर, तो उस यूट्यूब पर उनके फिफ्टी के फॉलोअर कंप्लीट हुए थे, तो उन्होंने उसके लिए मुझसे ये cake बनवाया था। तो हाफ के जी में उन्होंने बोला था कस्टमाइजेशन करने के लिए। जनरली मैं हाफ के जी में फॉन्डेंट वर्क का कस्टमाइजेशन बिल्कुल नहीं करती हूँ, पर ठीक है उनकी रिक्वेस्ट पर मैंने कर दिया था। फॉन्डेंट का बहुत ज़्यादा काम नहीं था क्योंकि ये यूट्यूब फॉलोअर रिलेटेड cake था, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने फिर ठीक है ले लिया था। मैंने इस पर फॉन्डेंट्स के कुछ लेटर कट करके मुझे थोड़ा बहुत ही फॉन्डेंट का काम करना था। हाफ के जी का ब्लैक फॉरेस्ट फ्लेवर में ये cake था, तो पहले उन्होंने बोला ब्लैक फॉरेस्ट बना देना, तो नेक्स्ट डे मैंने दो तीन ऑर्डर थे तो आइसिंग करके रख दिया था और डिज़ाइनिंग वगैरह मैंने बाद में किया था। फिर आफ्टरनून में मैसेज आया उनका कि आप चॉकलेट ट्रफल बना देना, तो फिर मैंने बोला कि cake तो अभी मैं बना चुकी हूँ आपका, तो अब ट्रफल तो नहीं हो सकता। फिर मैंने उनको मना कर दिया था। और क्रीम उन्होंने कम रखने के लिए बोला था, फिर भी मैंने बहुत कोशिश की कि मैं बाहर आउटर लेयर में क्रीम बहुत कम लगाऊं, बट पहले मैंने क्रीम कम लगाई तो फिनिश बहुत अच्छा नहीं आ रहा था और ये cake फॉन्डेंट वाला था तो साफ फिनिश होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, तभी cake अच्छा लगता।
तो फिर मैंने इस पर डबल आइसिंग की और फिर मैंने बोल दिया था बाद में कि अगर आप लोगों को क्रीम ज़्यादा लग रही है तो आप लोग साइड से थोड़ा सा छोड़ दीजिएगा। अभी इसे देखकर आपको cake को बिल्कुल भी नहीं लग रहा होगा ये 600 ग्राम का cake है, बट हाँ ये 600 ग्राम का cake है। उसके बाद मैंने फॉन्डेंट से इसके लिए कुछ लेटर कट किए थे, यूट्यूब का ये सिंबल बनाया था। उसके बाद 50 के मैंने ब्लैक कलर के फॉन्डेंट से कट किया था और बाकी सारी चीज़ें मैंने रेड कलर के फॉन्डेंट से लेटर्स कट किया था। और ये सारी चीज़ें मैंने ऑफ कैमरा ही की थी क्योंकि फ़ोन में इतनी ज़्यादा मेमोरी नहीं होती है जिससे कि मैं सारा फॉन्डेंट का वर्क आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ। तो अभी आजकल मैं बिल्कुल भी फॉन्डेंट रिलेटेड कोई भी वीडियो शूट नहीं कर रही हूँ, वो जल्दी करना शुरू करूँगी क्योंकि आप लोगों की काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही है फॉन्डेंट रिलेटेड वीडियो बनाने के लिए। उसके बाद उनके जो चैनल का नाम था वो भी उन्होंने मेंशन करने के लिए बोला था, बट वो cake पर मेंशन नहीं हो सकता था क्योंकि उनके जो चैनल का नाम था वो काफ़ी बड़ा था। तो मैंने इस तरीके से बोर्ड पर प्लेस कर दिया था। उसके बाद मैंने उन्हें पिक्चर भेज दिया था। बाद में जब वो पिक करने आए थे वो बोल रहे थे जो आपने ये बोर्ड पर प्लेस किया है क्या ये cake पर साइड वॉल्स पर नहीं लग सकता? तो मैंने बोला उनको कि नाम बहुत बड़ा है और अगर पूरे राउंड राउंड में साइड वॉल्स पर लगाऊंगी तो cake पर नहीं दिखेगा, बोर्ड पर तो दिख भी रहा है। तो फिर बोले ठीक है ओके रहने दीजिए, बट मुझे cake बहुत प्यारा लग रहा था। आप लोग बताइए क्या साइड वॉल्स पर अगर मैं ये लेटर्स जो मैं बोर्ड पर लगा रही हूँ ये अगर मैं लगाती तो क्या अच्छे लगते? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो नाम उनका का, चैनल का काफ़ी बड़ा था तो मैं बार बार फ़ोन में चेक कर रही थी कि कोई स्पेलिंग मिस्टेक ना हो जाए, और सच में नाम में एक लेटर मैं लगाना भूल गई थी और लास्ट में जब वो पिक करने आए थे तो उन्होंने चेक किया तो उन्होंने बोला ये नाम थोड़ा गलत है, तो बाद में मैंने वो लेटर ठीक कर दिया था। तो इस तरीके से ये वाला cake भी बनकर रेडी हुआ। बहुत नीट एंड क्लीन ये cake बना था जैसा कि मुझे बनाना था। कमेंट करके बताइएगा आज के ये दो cake आपको कैसे लगे। इसके साथ साथ एक cake का ऑर्डर और था जिसका वीडियो मैं कल के वीडियो में आप सबके साथ शेयर करूंगी। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, अगर आपको मेरे cake अच्छे लगते हैं तो चैनल को फॉलो एंड सब्सक्राइब करिएगा। Bye bye.